दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको वेदों से जुड़े कुछ प्रभावकारी सूत्र एवं श्लोक बताएंगे। हमने वेद और संस्कृत के ऐसे पांच श्लोक संग्रहित किए हैं जो आपके जीवन को बदलकर रखने में निर्णायक भूमिका निभाएगी। तो चलिए जानते हैं पहला श्लोक। क्षमा शस्त्रम करे यस्य दुर्जनः किम करिष्यति अत्रिणे पतितो वह्नि स्वयमेव उपशम्यति। अर्थात क्षमा रूपी शस्त्र जिसके हाथ में होता है उसे दुर्जन व्यक्ति कुछ भी नहीं कर सकता। दोस्तों, जब अग्नि किसी जगह पर गिरता है जहां घास ना हो, वह अपने आप बुझ जाता है। दूसरा सूत्र, यथा हि पथिकः कश्चित् छायाम् आश्रित्य तिष्ठति विश्रम्य च पुनर्गच्छेत् तद्वत् भूत समागमः। अर्थात जिस प्रकार यात्रा करने वाला व्यक्ति कुछ समय वृक्ष के नीचे विश्राम करता है और आगे निकल जाता है, उसी प्रकार अपने जीवन में अन्य मनुष्य भी थोड़े समय के लिए उस वृक्ष की तरह छांव देते हैं और फिर उनका साथ छूट जाता है। चलिए जानते हैं और एक सूत्र। जलबिंदु निपातेन क्रमशः पूर्यते घटः सहेतुः सर्वविद्यानां धर्मस्य च धनस्य च। अर्थात जिस तरह बूंद बूंद पानी से घड़ा भर जाता है, उसी प्रकार विद्या, धर्म और धन का संचय होता है। दोस्तों, कहने का मतलब है छोटे मात्रा में होने पर भी इन तीनों पे दुर्लक्ष्य नहीं करनी चाहिए। तो ये तो हुआ तीसरा श्लोक। चौथा सूत्र, नारिकेल समाकारा सन्तेपि हि सज्जनाः अन्ये बदरिकाकाश बहिरेव मनोहरः। अर्थात सज्जन लोग नारियल के समान होते हैं, परंतु दुर्जन लोग वेर के समान होते हैं। वेर का फल केवल बाहर से मनोहर दिखते हैं, पर अंदर से यातनात्मक कठोर होते हैं। पांचवा तथा अंतिम सूत्र, मध्वीव मन्यते बालो यावत् पापम न पच्यते यदा च पच्यते पापम दुखम च अथ निगच्छति। अर्थात जब तक पाप संपूर्ण रूप से फलित नहीं होता तब तक वह पाप कर्म मधुर लगता है, परंतु पूर्णतः फलित होने के पश्चात मनुष्य को उसके कटु परिणाम सहन करने ही पड़ते हैं। तो दोस्तों, ये थे जीवन से जुड़े वेदों के कुछ सुफलदायक श्लोक एवं सूत्र। आप लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपने मुझे समय दिया, thank you very much.